दोस्तो अगर हिंदू धरम की माने तो ऐसी मानेता है कि गाय की सेबा अगर बिना लालच की की जाये तो घर में लक्षमी का वास होता है। बैसे तो युगों से चला आ रहा है कि गाय को हम कुछ न कुछ अबश्ची खिलाते हैं। गाय को सनातन घर में लक्षमी सरूब भी माना गया है कहा जाता है कि गाय की सेबा करने से घर परिबार सुखी और संपन्न रहता है जिस घर में गाय की सेबा बिना किसी लालच के होती है उस घर में लक्षमी जी की किरपा हमेशा बनी रहती है और जिस घर में गाय की सेबा नह नगरों में रहते हैं तो बहाँ पर गाय पालना संभब नहीं होता लेकिन गाय को बहाँ पर भी रोटी जरूर खिलाई जाती है लेकिन कई बार गाय को खिलाने में कुछ भूल हो जाती है तो कौन सी वो तीन चीजे हैं जो गाय को नहीं खिलानी चाहिए आज हम आप से इस व तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबाईएगा दोस्तो गाय के अंदर सभी देवी देपताओं का निबास माना जाता है तो आप सुभा जो पहली रोटी बनाते हैं वो अगर गाय को खिलाते हैं तो सभी देवी देपताओं का आशरीबात मिलता है गाय को गुरू के साथ जोड़ा गया है यानि गुरू गिरै के साथ ब्रसपती गिरै के साथ इसलिए गुरू बार के दिन गाय को रोटी पर एक चुटकी हल्दी डाल कर खिलाएं तो सुक संपती धन एश बरे बढ़ता है दुष्ट गिरै शान्त हो जाते हैं जो लोग मानसिक रूप से परिशान हैं वो गाय को रोटी पर थोड़ा सा गुर लगा कर खिलाएं तो साकरात्मक उरजा आती है टैंशन खतम होती है स्वास्त अच्छा रहता है और अगर आपको लगता है कि आपके सबी घरे खराब हैं तो ऐसे में गाय को पहली रोटी रोट खिलाएं सबी घरे धीरे धीरे शुब हो जाएंगे कभी कभी जीबन में लंबे समय से कोई शुब मंगल कारे नहीं हो रहे होते हैं तब ऐसे में आप गाय को रोटी खिलाएं गाय के मस्तव को छू कर अपनी मननत कहें प्रनाम करें पैर छूए तो आपकी मननत जरूर पूरी होगी तो ये था गाय को आप क्या खिलाएं उसके बारे में लेकिन गाय को क्या नहीं खिलाना चाहिए अब हम बो भी जान लेते हैं दोस्तो गाय को रोटी तो हर कोई खिलाता है अब ये रोटी बासी बिलकुल भी नहीं होनी चाहिए यानि कि जो एक दिन की पहली रोटी बनी रहती है और आप जो दूसरे दिन सुभा खिला देते हैं वो नहीं खिलानी चाहिए कई बार आप रोटी बना लेते हैं और उस दिन गाय मिलती नहीं तो रोटी रखी रह जाती है फिर वो अगले दिन गाय को खिलाने से गाय का अपमान माना जाता है वो रोटी बासी कहलाती है इसलिए गाय को एक दिन पहले की बचु को ही रोटी कभी नहीं खिलानी चाहिए। सड़ी गली चीजें, खराब चीजें गाय को कभी नहीं खिलानी चाहिए। इससे घर में परेशानी आती है। और आप ऐसा करते हैं तो अपनी आधत को बदल दीजिए। इससे घर में तकलीफे आती हैं। गाय को हरा चारा तो हर को खिलाता है। गाय को दूद नहीं पिलाना चाहिए, आप दही चाबल खिला सकते हैं, लेकिन दूद ताजा हो या बचा हुआ, परन्तु गाय को भूल कर भी मत देना, तो तीन चीजे गाय को नहीं खिलानी चाहिए, एक तो बची कुछी रोटी नहीं खिलानी चाहिए, कोई भी अनाच बच जाए, तो उसे दूसरे दिन गाय को नहीं खिलाना चाहिए, जैसे बासी चाबल, बासी बची कुछी रोटी नहीं खिलानी चाहिए, और अगर आप चा नहीं तो घर में गरीबी आती है, माता लक्षमी आपके घर में वास करना छोड़ देती है, 84 लाक योनियों के सफर करके आत्मा अंतिम योनी के रूप में गौ का रूप धारन करती है, गाए लाको योनियों का बो पड़ाब है जहां आत्मा बीश्राम करके आगे की आतरा तो बो जगय पवित्र हो जाती है, ऐसी जमीन से बहुत सारी आसुरी शक्तियों का नाश हो जाता है, क्योंकि गाए में साकर आत्मक उर्जा का भंडार माना गया है। दोज्टो गाए का मार्ग रोकना, अगर आप कहीं भी जा रही हैं और गाए माता आपका मार्ग रोक द तो ये बहुती शुब माना जाता है, गाय और बचले का दर्शन एक साथ आपको हो जाए, तो आपकी सफलता का प्रतीक माना जाता है, अगर आपके घर के आसपास गाय घूमती रहती है, तो इसका मतलब है कि आपके घर से काफी सारे संकट अपने आप ही दूर होने बाले हैं और सुक समर्दी पूरबक जीवन आपको मिलता है, गाय के समिप अगर आप जाते हैं तो कई संकरमंड, सर्दी, खासी, जुखाम आदी, आश्चारे जनक रूप से अपने आप ही बिना दबाईयों के भी नाश हो जाता है, अगर आपको गाय अचानक से पूँच मार देती है, तो ये बहुत ही शुब संकेत माना जाता है, और काली चितकबरी गाय का ऐसा करना और भी जादा शुब माना गया है, पंची गवए जो होते हैं, वो कई रोगों में लाबदायक है, पंची गवए क्या क्या हुए, गाय के दूद, दही, घी, मूत्र और गोबर, इन सभ तो आज के समय में लोग गाय माता की पूजा करने के बजए, उनका सही उपियो करने के बजए, उनको काट कर मार कर खाना ज्यादा पसंद करते हैं, शायद ये सुनकर आपको बुरा तो जरूर लगेगा, पर ये सच है, और गाय को रोटी देने से ना केबल सुक समर्दी की प्राप्ती होती है, बलकि बरकत भी होने लगती है, अगर आप गाय को पाल सके तो अच्छी बात है, लेकिन आज के मौडर युग में जहां लोगों को शायद खुद के घर में रहने की जगए नहीं है, ऐसे में गाय को रखना थोड़ा कठिन और महंगा हो सकता है, ऐसे मे सारे बोजुर्ग हमेशा कहते आए हैं कि गाय को रोटी खिलाना चाहिए, लेकिन समय के चलते गाय की सेबा हर कोई नहीं कर पाता, कम से कम रोटी तो आप खिला ही सकते हैं, अगर रोटी भी नहीं खिला सकते तो जैसे काफी सारे जो हमारे भाई भेन बिदेशों में रहते हैं, तो उनको गाय नहीं मिलती, वो पूछते हैं कि हम कैसे गाय सिबा करें, आप ऐसा कर सकते हैं, आप गाय के नाम के पैसे निकालते जाएं, और फिर आप चाहें तो कभी इंडिया आए तो आप गाय शाला में दान दे दें, या फिर आप चाहें तो बही पर किसी गरीब होने बाला है कम से कम रोटी जरूर खिलाएं दोज तो हमारे देश में कई जगे देखा गया है और कई लोगों का प्रश्न आता है कि हम जूटी रोटी गाय को देते हैं क्या ये सही है या गलत है हम जूटा खाना बचा हुआ खाना गाय को खिलाते हैं यानि कि जो बच जाता वो गाय के हवाले कर दिया जाता है तो आपको बता दें रामायन काल में गाय माता को एक शराप मिला था उसी बज़े से आज उनके साथ ऐसा हो रहा है उसी शराप की बज़े से गौ माता में देवी देपताओ का वास होने के बाद भी उनको जूटा खाना पड़ता है यहां तक की गाय पॉलिथिन भी खाती है हालकि यह किसी भी लिहाजा से सही नहीं है आपको बता दें बालमिकी रामायन में सीता द्वारा पिंड़ दान दे कर दशरत की आत्मा को मोक्ष मिलने का संगदर्ब आता है जो लोग जानते होंगे वो जानते हैं कि बनबास के दौरान भगबान राम लक्षमन और सीता मा पितर पक्ष के दौरान शरात करने के लिए गया धम पहुँचे बहां शरात करम करने के लिए जरूरी सामगरी जुटाने राम और लक्षमन तो चले गए और सामान लेकर नहीं आए इधर दोपहर हो गई पिंड़िदान का समय निकलता जा रहा था सीता मा घबराने लगी तबी दशरत की आत्मा ने पिंड़िदान की मांग कर दी अब गया जी के आगे फालगु नदी पर अकेली सीता जी मुश्किल में पड़ गई उन्होंने फालगु नदी के साथ वट विरक्ष केतकी के फूल और गाय को साक्षी मान कर बा कारण मैंने पिंड़िदान कर दिया बिना सामगरी के पिंड़िदान कैसे हो सकता है इसलिए राम जी ने सीता मा से इसका प्रमान मांगा तब सीता मा ने कहा कि जो फालगु नदी के रेत है केतकी के फूल है गाय और वट विरक्ष है जो मेरे दोरा किये गए शरात करम की ग गबाही दे सकते हैं इतने में फालगु नदी गाय और केतकी के फूल तीनों इसको मुकर गए उन्होंने कहा सीता मा जूट बोल लही है स्रेवट वरक्ष ने सही बात कही तब सीता जी ने दशरत का ध्यान करते हुए उनसे ही गबाही देने की प्राथना करी दशरत जी ने सीता मा की प्राथना को स्विकार करके गुशना की की एंड बक्त पर सीता ने मुझे पिंड दान कर दिया इस पर राम आश्चारी हुए लेकिन तीनों गबाहों दोरा जूट बोलने पर सीता जी उनसे क्रोधित हो गई और उन्हें शराब दिया फालगु नदी से कहा की जा तेरा नाम सिर्फ नदी रहेगा लेकिन तुझ में पानी कभी नहीं रहेगा इस कारण आप भी जानते होंगे जो लोग जानते हैं फालगु नदी आज भी गया में सूकी ही रहती है दोस्तों गाय को शराब दिया की तू पूजी होकर भी लोगों का जूटा खाएगी और क दूसरों को चाया परदान करेगा तथा पती ब्रता इस्तरी तेरा इस्मरंड करके अपने पती की दिरगायू की कामना करेंगी यही कारण है कि गाय को आज भी जूटा खाना पड़ता है केतकी के फूल को सक्त तौर पर पूजा से दूर रखना बताया गया है फालगु माता में सारे देवी देपता निबास करते हैं 33 कोटी देवी देपता और पित्र का निबास होता है अगर आप किसी मंदिर में नहीं जा सकते पूजा पाट नहीं कर सकते कहीं जाकर के घरे दोशों का उपाय नहीं कर सकते तो आपको गाय को एक रोटी जरूर खिलानी चाहि हर रोज गाय को एक रोटी देने से आपके जीबन के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं। खाना बनाते बक्त हमेशा पहली एक रोटी गाय की निकाल दें। इसके बाद ही परिबार के सभी सदस्यों के लिए आपको रोटीयां सेखनी चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि गाय के उस रोटी में थोड़ा सा हलदी मिला ले। इससे गाय को रोटी खिलाने का अपार फल प्राप्त होता है। अगर गुरुबार का दिन हो तो लोई ले लें, सने हुए आटे की एक छोटी सी लोई बना लें और उसमें हलदी मिला कर गाय को खिला दें। आपके जीबन में शुब्वता आती है, बैभबाता है, धन संपत्ती तथा शक्ती का व्वास होता है, आप जो भी हासिल करना चाहते हैं जिंदगी में, तो आप देखेंगे की तुरंद आपको मिंटों में वो हासिल हो जाता है, दोज तो इसी तरह आपको नमक का एक उप पूरी मानते हैं, उतना ही जोतिश में नमक को बहुती महत्यपून माना गया है, और इसे कर्ज की बस्तू माना गया है, किसी का नमक खाने का अर्थ क्या होता है, उसका कर्जदार होना आपने तो सुना ही होगा, नमक का कर्ज अदा करना है, इसी लिए अगर आप जीबन को सुगम बनाना चाहते हैं, सरल बनाना चाहते हैं, तो नमक का एक आसान सा प्रियोग आपको आज हम बताएंगे, आप देखिए कि कितने पॉजिटिव परिणाम आपको मिलेंगे, और ये उपाय इतना आसान है कि इसके लिए आपको अतरिक्त मशक्कत करने की कोई जरूरत नह नहीं है, और उस पर थोड़ा सा नमक रख दें, दोस्तो अब आप पूछेंगे कि कौन सा नमक रखें, तो सबसे बैस्ट है, आप सादा नमक, डेली बाला नमक, सस्ता नमक, जो भी है, आप वो रखें, काला नमक नहीं रखना है, आपको सफेद नमक ही रखना है, तो नमक रख लें और फिर इस रोटी को किसी कपिला गाय को आपको दे देना है कपिला गाय यानि सफेद रंकी गाय को आपको खिला देना है अगर आपको कपिला गाय यानि की सफेद गाय नहीं मिलती तो आप ये रोटी किसी भी गाय को खिला दें आपको बता दें ये उपाय आपकी हर समस्या को जड़ से दूर कर देता है चाहें आपके घर में कोई बड़ी मुसीबत हो कोई पारिबारिक बाद बिबाद हो सब खतम हो जाता है इस उपाय को करके आपके घर में सुख का बास होने लगता है जो भी धन की कमी हो बच्चों की पड़ाई हो करियर में सफलता हो इस इस्तिती में पुन्न फल की प्राप्ती नहीं होगी। इसे अपुन्न माना जाता है। बुरे भाव से गाय को रोटी देने से बुरा ही फल प्राप्त होगा। गाय को रोटी खिलाने से बरकत के अलाबा आप देखंगे कि धन संपत्ती में दिनों दिन बड़ोतरी होने ल से कमेंड बॉक्स में लिखें जै गौ माता की जै माता दी गौ माता के लिए एक लाइक तो बनता है